हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल मेरे चैनल करना है मैं फैमिली विलो और मैं सुबह की पूजा करने के बाद यह और कुछ काम करती हूँ यहां मैंने सुबह की पूजा कर ली है और फिर मैं इसके बाद लगाओंगी ज़ाड़ू और मैंने सुबह एक बाद ज़ड़ू लगा ली थी अब मैं दूसरी बाद ज़ड़ू लगाओंगी और फिर मैं उसके बाद पूचा लगाओंगी उस सारे घर को मैं अच्छी से साप करने के बाद ही पूचा लगाओंगी ज़ड़ू लगाने के बाद मैं डस्टी में कर प्यूच और इसके बाद फिर मैं दूद में रई लगाओंगी दूद में रई लगाती है मैंने और फिर इसके बाद मुझे मुझे निकालना है और मैं दूद में से मख़न निकाल लगा हुए एच्छे से इला करें अकटा करके मैं मख़न निकाल लगा हुए और हम सब मठा पीते हैं खाने के साथ यहां पर सभी को मठा बहुत पसंद है फिर मैं सुबह के बरतन दोंगी वारे मैं बरतन दो रही हूं मैं इस रात के बरतन सुबह को सारे दोती हूं जो टोकरे में रहते हैं उने में दो बारत होती हूं मैं सारे बरतन अच्छे से बरतन करनेंगी सुबह बहुत सारे बरतन बनाते हैं सुबह बहुत सारे बरतन होते हैं मुझे पहले से यार्ट था मैं रात की बरतन को भी सुबह बरतन होती हूं आज मैं आप सब के साथ भरवा भिंडी की वेशिपी शेयर करूंगी मैंने पहले अच्छी से भूलिया था और अब मैंने लंडी लंडी काट लूँगी बीच से काट कर इनमें फिर मसाला भर लूँगी अब महतल।ाय को इसे में घंडी में घंड़ें और तो मैंड टेल बनाएं यह ने प्रइंड त्यल यह इंट यह करम हो जाएगा तर इसमें छोग डाल दूगी और मैंने पक्की औरजिया के लिए बनाई है तो और ही वो भिंडी नहीं खाते यहां मैंने भिंडी छोग दिया और इन्हें अच्छे से भून कर मंदी मंदी आच पर में बनने के लिए रखते हूं ही जब तक यह मसाले मिक्स ना हो जाए इन्हें चलाती रखे अच्छे से चलाने के बाद मैंने डग दूंगे मैंने थोड़ी देर के रखतूंगे और फिर नहीं आज पर दूंगे मैं रोटिया बना रही हूं हम भंडी मेंदी सब खाने के लिए आप दूंगे सब खाने के लिए आप दूंगे मैं रोटिया बना दूंगे सब खाने के लिए मैं रोटियों को पराद नहीं पेलती हूं क्योंके पराद बढ़ी है पराद बढ़ी होने के बार निसमें पराद बढ़ी होने के बार निसमें कुछ कपड़े रह गए हैं और इन्हें भी मैं डाल दूंगी यहां पर मैं सब के लिए चाय बना रही हूं तीश्रे पैर की चाय चाय बनाने के बाद मैं आप सब से बाते करती हूं हेलो कैसे हैं आप सब आप सब ठीगी होंगे और मैं अभी-अभी सारा काम प्रिश करके नहा कर आई हूं और मैंने सब के लिए चाय भी बना दिया है और सब लोगों ने पीवी ली और अब मैं आप सब से अपनी बाते शेयर करूं गी जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं गाउं से हूं और गाउं में हिसाधारन साई जीवन होता है और मेरी वीडियो में अभी कुछ-कुछ मिस्टेक हो जाती है उसके लिए सोरी और आज मैंने बनाई थी बिंडी की सबजी अगर आप सब को ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताएं तो चलिए अगर आप सब कर देने और में चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे कमेंट में बताना कि मेरी वीडियो कैसी लगी